नमस्कार दोस्तों मुम्ता की रिसोई में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं चिली गारलिक मस्रूम तो आईए देखिये कैसे बनता है इन में की चीनों की जुरुत होती है तो यहां पे मैंने मस्रूम लिया है मस्रूम को अच्छे से वॉस किया और उसके बाद कट कर लिया है यहां पे लिया है मैंने रेड चिली साबूत रेड चिली जिसे मैंने पानी में सोक करके रखा हुआ है और यह ले लिया है मैंने लहसन की 12-15 कलिया ली है मैंने इसे भी मैंने छिल के रख ली है और यह लिया है मैंने तड़के के लिए तेल यह लिया है मैंने सबसे पहले हम क्या करते हैं कि एक मिक्सर का जार लेते हैं और मिक्सर का जार लेने के बाद इसमें जो हमने चिली सोक करके रखी थी वो डाल देंगे इसलिए मैंने सोक की थी इसे कि यह जल्दी से अच्छा से पेस्ट बन जाए और थोड़ा सा मैंने पानी डाल दिया है और उसके बाद डाल दिया है मैंने ये लहसन, उसके बाद ये रेट चिली पाउडर, और ये डाल दिया है मैंने नमक, नमक आप अपने स्वाद के ही साथ से लें, और ये मैंने चीनी डाल दी है, आदी टीज़ूल, इन सारी चीजों को मैं खुब बारीक सा अच्छा सा पेस्ट बना लूँगी, तो चलिए बना लेते हैं पेस्ट, और अब देखिए यहां पे मैंने पेस्ट बना लिया है, आप देख सकते हैं कैसा पेस्ट बनके तयार हुआ है, यहां पे देखिए मैंने फ्राइंग पेन रख लिया है, और फ्राइंग पेन हमारा गरम हो चुका है, त नमक और चीनी सारा डाल के जो पेस्ट बनाया था उसको मैंने डाल दिया है। यहाँ पे आप आपने हाथों का ध्यान रखें कि तेल गरम होने से अगर आप पेस्ट डालेंगे तो तेल चटक के हाथ पे भी आ सकता है। और इसी के साथ मैं डाल दूँगी यह प्याज प्याज भी इसके साथ पक जाएगा और प्याज का भी कच्छापन चला जाएगा तो इसमें मैं बराबर चलाते हुए प्याज को पका लूँगी। यह बहुत ही डिलिशियस रेस्पी है। आप इसे जरूर ट्राइ करें। और अब मैं गैस की फ्लेम को कम कर लूँगी। इसमें हम पानी अब बिल्कुल नहीं डालेंगे। जब हम पेस्ट बनाते हैं तो पेस्ट बनाते समय ही उसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं ताकि हमारा पेस्ट अच्छा बने। और मैं इसे बराबर चलाते रहूँगी। और अब मैं यह मसरूम डाल देती हूं इसमें और अच्छे से मिक्स कर लूँगी यहां पे बराबर चलाते हुए लेंगे इसमें पानी डालेंगे इसलिए क्योंकि मस्रूम का अपना ही पानी होता है तो जब यह पकेगा तो उसी पानी से यह पक जाएगा और आपको तो पता ही है कि मसरूम कितना हेल्दी होता है तो मसरूम को ऐसे जरूर बनाएं ये पूरी पराठे या फिर चपाती के साथ या फिर किसी भी चीज के साथ बहुत ही मज़ेदार लगता है और आप देख सकते हैं इसे बराबर चलाते हुए मैंने इसको मिक्स कर लिया है और गैस की फ्लेम को बिलकुल कम ही रखना है ताकि हमारा मसरूम नीचे से जलने ला लगे और अब मैंने इसे धकन लगा दिया है और धकन लगाने के बाद दो मिनट तक पकाने के बाद मैं एक बार फिर देख लेती हूँ तो देखिए इसमें पानी आ गया है मस्रूम का निकलने लगा है और मस्रूम भी थोड़ा पक चुका है पर अभी भी थोड़ा सा बाकी है तो मैं अभी भी इसे एक मिनट और पकाऊंगी यह देखिए फिर से मैं ठकन लगा देती हूँ और एक मिनट का वेट करती हूँ एक मिनट हो चुका है और अब हमारा मस्रूम पक्के बिल्कुल तयार है यह देखिए और मैं इसे अब सर्ब कर लेती हूँ और गैस की फ्लेम को बंद कर देती हूँ और यहां पर देखिए हमारी मस्रूम की रेस्पी सर्ब कर ली है मैंने और मैं उपर से थोड़ा सा कटा हुआ हरा दनिया डाल देती हूँ यह आपको पसंद है तो डाले ने तो इसके बीना भी बहुत स्वादिश्ट सबजी लगती है और हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें हमारी वीडियो को सेयर करें अपने रिलेटिव में अपने दोस्तों में और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल बटन दबाना बिल्कुल न भूलें ताकि जब भी हम कोई नई रिस्पी लेके आए तो आप सबसे पहले देख पाएं बाई बाई दोस्तों